नमस्कार, आप देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपके साथ सुमन। 24 जुलाई के इतिहास में आपका स्वागत है। आपको विस्तार से बताएँगे कि 24 जुलाई को कौन सी ऐतिहासिक घटनाएँ घटित हुई थी और वो कौन से प्रसिद्ध व्यक्ति थे जिनका जन्म व निधन हुआ था। तो शुरुआत करते हैं 1901 हो हेनरी को बैंक से गबन के लिए तीन साल की सेवा के बाद कोलंबस, ओहियो में जेल से रिहा किया गया था। 1901 में किया था। 1922 में फिलिस्तीन के ब्रिटिश संधि का मसौदा औपचारिक रूप से लीग ऑफ़ नेशन की परिषद द्वारा पुष्टि की गई थी। 1923 में ग्रीस, बुल्गारिया और द्वितीय विश्व युद्ध में लड़े अन्य देशों द्वारा तुर्की की सीमाओं को सुलझाने वाले लोजेन की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। 1924 में थेमिस्टोक्लिस सोफोलिस ग्रीस के प्रधानमंत्री बन गए थे। 1927 में ये प्रेस में मेनिन गेट युद्ध स्मारक का अनावरण किया गया था। 1932 में रामकृष्ण मिशन सेवा प्रतिष्ठान की स्थापना की गई थी। 1937 में अल्बामा ने स्कॉट्सबोरो बॉयज़ के खिलाफ बलात्कार के आरोपों को छोड़ दिया था। उन्नीस में जहाज़ ब्लूनेस लोनेबर्ग नोवा स्कोटिया में लॉन्च किया गया था। नौ सौ उनहत्तर में अपोलो प्रोग्राम अपोलो 11 प्रशांत महासागर में सुरक्षित रूप से नीचे उतर गया था। 1977 में चार दिवसीय लंबे लीबिया मिस्र के युद्ध का अंत हुआ था। अब आपको बताएँगे कि 24 जुलाई को कौन से वो प्रसिद्ध व्यक्ति थे जिनका जन्म हुआ था। अठारह में ज्योतिष शास्त्र के मराठी विद्वान शंकर बालकृष्ण दीक्षित का जन्म हुआ था। 1911 में भारत के प्रसिद्ध बांसुरी वादक पन्नालाल घोष का जन्म हुआ था। 1924 में उर्दू के सुप्रसिद्ध शायर व कवि नाजिश प्रतापगढ़ी का जन्म हुआ था। 1935 में बारहवीं लोकसभा के सदस्य रामपाल उपाध्याय का जन्म हुआ था। उन्नीस में प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता मनोज कुमार का जन्म हुआ था। अब आपको बताएँगे कि 24 जुलाई का कौन से वो प्रसिद्ध व्यक्ति थे जिनका निधन हुआ था। उन्नीस असम के सामाजिक कार्यकर्ता तरुण राम फूकन का निधन हुआ था। 1980 में हिंदी चलचित्र अभिनेता उत्तम कुमार का निधन हुआ था। 2017 में भारत के मशहूर वैज्ञानिक और शिक्षाविद यशपाल वैज्ञानिक का निधन हुआ था।
ऐसा अवसर फिर नहीं मिलेगा। अब हरियाणा सरकार की दीनदयाल आवास योजना के अंतर्गत सेक्टर वन तरावड़ी में 135 और 142 गज के प्लॉट्स मात्र इक्कीस हजार रूपए देकर बुक करवाएं। गेटेड सोसाइटी, सड़क sewerage, street light, park, community centre, तुरंत रजिस्ट्री और पोसेशन भी। Call nine four double six zero three four triple zero.